हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते रहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक पावर सेक्टर के स्टॉक की, बहुत ही बड़े ग्रुप का स्टॉक है ये। और आप देख सकते हो इस स्टॉक में 0.52% की रैली देखने को मिल गई है और ये जो स्टॉक है 2427 रुपीज़ पे क्लोज हो गया है ऑन द 25 मार्च। तो दोस्तों, कौन सा है वो स्टॉक, उसका हम नाम भी जानेंगे, देखेंगे कि इसने अपने इन्वेस्टर्स को किस तरह के रिटर्न्स दिए हुए हैं। तो दोस्तों, इस कंपनी के सारे फंडामेंटल भी हम डिस्कस करेंगे, फाइनेंशियल ग्रोथ का पैटर्न भी देखेंगे और टेक्निकल लेवल्स भी जानेंगे और इसके आने वाले टाइम में क्या टारगेट रह सकते हैं वो भी हम एक बार चेक करेंगे। तो सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो, पहले फटाफट आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें। इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी प्रेस कर दें और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके स्टॉक की पास्ट परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो लास्ट फाइव डेज में इस स्टॉक में 4.19% की रैली जो है वो आपको देखने को मिल जाएगी। और यदि इस स्टॉक का लास्ट वन मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है और इस स्टॉक में लास्ट वन मंथ में 13% से भी ज़्यादा जो है वो तेज़ी देखने को मिल चुकी है। तो यदि इसका हम चार्ट पैटर्न का एनालिसिस करें तो क्लियरली इस स्टॉक में आपको पॉजिटिव मोमेंटम जो है वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसके जो सपोर्ट्स हैं यहाँ पे देख सकते हो, इसके जो चार्ट के सपोर्ट हैं कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहे हैं। सिमिलरली इसके जो टॉप्स हैं चार्ट के वो भी आपको इंक्रीजिंग ट्रेंड शो कर रहे हैं। तो आइए इसका सिक्स मंथ का पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे और भी बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, 53.76% के रिटर्न्स जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। छोटी छोटी करेक्शंस के बाद इसमें ओवरऑल पॉजिटिव मोमेंटम ही देखा जा रहा है। आइए इसका और लॉन्ग टर्म का पैटर्न देख लेते हैं, वन ईयर का पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, 178% के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हो इसने एक साल में ही अपने इन्वेस्टर्स का पैसा डबल से ज़्यादा कर दिया है। यदि इसका फाइव ईयर का पैटर्न देखें तो यहाँ पे और भी बड़े रिटर्न्स, बहुत ही बड़े रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। 3683% के मल्टी बैगर रिटर्न जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 को इसकी जो प्राइस थी सिक्सटीन फोर रुपीज़ थी, तो आज ये जो स्टॉक है 2400 के लेवल को भी क्रॉस कर चुका है। तो आप देख सकते हो इसने कितने बढ़िया रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हुए हैं। यदि उस टाइम पाँच साल पहले आपने इस स्टॉक में वन लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट कर दी होती तो आज उसकी जो करंट वैल्यू है that could have been more than thirty seven lakhs. तो क्लियरली लॉन्ग टर्म में एक मल्टी बैगर स्टॉक है। दोस्तों, हमने आपको पहले ही बताया है स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बनता है और पेशेंस के साथ ही स्टॉक मार्केट में अच्छा पैसा कमाया जा सकता है, मल्टी बैगर रिटर्न्स प्राप्त किए जाते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में आपको वॉलेटिलिटी भी देखने को मिलती रहती है। तो यदि ऑल टाइम का डाटा देखें तो यहाँ पे और भी बड़े रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, 8693% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं।
2015 को जब ये जो स्टॉक है वो लिस्ट हुआ था तो उस टाइम इसकी जो प्राइस थी that was 27.60 rupees. आज आज ये जो स्टॉक है वो 2427 रुपीज़ पे trade कर रहा है। तो क्लियरली इसने लॉन्ग टर्म में अपने इन्वेस्टर्स को बहुत ही बड़े रिटर्न्स दे दिए हैं, माला माल कर दिया है। और उस टाइम यदि किसी ने इस स्टॉक में वन लाख रुपीस investment कर दी होती तो आज उसकी जो वैल्यू है that could have been nearly 87 lakhs. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितने बड़े रिटर्न्स इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हुए हैं। तो आइए इसके कुछ फाइनेंशियल जो है वो हम जान लेते हैं। यदि इस कंपनी के लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर्स देखें तो नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा। रेवेन्यू का देखें पहले दिसंबर 21 में यहाँ पे 12 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल जाएगी जीरो ऑन जीरो बेसिस पे। नेट इनकम में 32 परसेंट की रिडक्शन है, नेट प्रॉफिट मार्जिन में 39 परसेंट की रिडक्शन है और ऑपरेटिंग इनकम भी 20 परसेंट के हिसाब से रिड्यूस हो रही है। तो यदि इसके सितंबर 21 के नंबर्स देखें तो यहाँ पे जरूर पॉजिटिव ट्रेंड पाया जा रहा है। रेवेन्यू 17 परसेंट की ग्रोथ शो कर रहा है, नेट इनकम भी 31 परसेंट की ग्रोथ शो कर रही है, नेट प्रॉफिट मार्जिन भी 11 परसेंट के हिसाब से ग्रो हो रहे हैं। और यदि जून 21 के नंबर्स देखें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो ओवरऑल पॉजिटिव ट्रेंड पाया जा रहा है। रेवेन्यू की ग्रोथ 15 परसेंट के हिसाब से देखने को मिल रही है, इनकम में 13 परसेंट की ग्रोथ है, profit margin flat trend show कर रहे हैं और ऑपरेटिंग इनकम में आप देख सकते हो 36 परसेंट की ग्रोथ है। तो यहाँ पे मिक्स ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो आइए जान लेते हैं कौन सा है वो स्टॉक। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं Adani transmit ADANI TRANSMISSION LIMITED company के स्टॉक की। अडानी ग्रुप की कंपनी है and this company is working in the electric power transmission sector and it is headquartered in the Ahmedabad, Gujarat, India and it is currently one of the largest private sector power transmission companies operating in the India. दोस्तों पावर सेक्टर की बहुत ही बड़ी कंपनी है, one of the largest company है इन द प्राइवेट सेक्टर. तो अडानी ग्रुप की कंपनी है। आइए इसके और डिटेल जो है वो हम चेक कर लेते हैं। इसके जो फाउंडर मेंबर हैं गौतम अडानी हैं। 2013 को ये कंपनी शुरू हुई थी, अहमदाबाद बेस्ड कंपनी है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज इसके 5285 हैं एज पर 2021 डाटा। और यदि इसके रेवेन्यू देखें तो 11,041 करोड़ का निकल कर आ रहा है। तो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इसकी जो है वो अडानी ग्रुप ही है। आइए इसके कुछ टेक्निकल लेवल देख लेते हैं। देख लेते हैं कि इसके TECHNICALS क्या कह रहे हैं। आजकल इसकी जो प्राइस है वो 2427 की है। तो इसके टेक्निकल पैरामीटर भी चेक करेंगे, लॉन्ग टर्म की फाइनेंशियल ग्रोथ भी देखेंगे और SHAREHOLDING का पैटर्न भी देखेंगे, फंडामेंटल भी डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि इसकी वैल्यूएशंस किस तरह की निकल कर आ रही है। दोस्तों किसी भी स्टॉक में investment करने से पहले आपको उस स्टॉक की वैल्यूएशंस का चेक कर लेना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि यदि आप अच्छी क्वालिटी के स्टॉक को लो वैल्यूएशंस पे ऐड कर लेते हो, ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है और आने वाले टाइम में भी आपको अच्छे रिटर्न्स मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ADANI TRANSMISSION LIMITED ये पावर सेक्टर की कंपनी है, ट्रांसमिशन एंड इक्विपमेंट में काम करती है। और यदि इस कंपनी की सबसे बड़ी हम स्ट्रेंथ देखें तो इसकी ईपीएस की ग्रोथ बहुत ही शानदार है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो ईपीएस की ग्रोथ है that is very very strong on the annual basis.
आइए इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन देख लेते हैं। क्लियरली ये जो कंपनी है एक लार्ज कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें two lakh sixty nine thousand three hundred fifteen crore का है और इसकी T T M P E ratio two hundred twenty two की है। सेक्टर की पी ई रेशो ट्वेल्व की है, तो सेक्टर के कंपैरेटिवली बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है दोस्तों ये जो स्टॉक है। आप देख सकते हो, क्योंकि जैसे कि आपको पता है अडानी के ग्रुप के स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भागते हैं, तो इस स्टॉक में भी बहुत ही तेज़ी देखने को मिल रही है। इस स्टॉक में भी बहुत ही बड़ी रैली देखने को मिली है, तो इसीलिए इसकी जो पीई रेशो है बहुत ही हाई है। प्राइस टू बुक रेशो भी इसकी 37 की चल रही है। तो आइए इसके कुछ टेक्निकल लेवल जो है वो हम जान लेते हैं। यदि इसके रेजिस्टेंस लेवल देखें 2467 का पहला इसका रेजिस्टेंस लेवल है, दूसरा इसका रेजिस्टेंस 2485 का है, तीसरा 2515 का है। सिमिलरली सपोर्ट देखें 2418 का, दूसरा 2388 का, तीसरा जो इसका सपोर्ट है 2369 का है। पाइवट इसका जो है वो 2436 का चल रहा है। तो आइए इसके मूविंग एवरेज चेक कर लेते हैं। तो मूविंग एवरेज फाइव डे से लेके 200 डे तक के हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो, डाटा चेक कर सकते हो। All the moving average are looking quite bullish, क्योंकि आजकल इस स्टॉक की जो प्राइस है that is trading above all the moving averages. तो ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। इस स्टॉक में आपको बहुत ही बड़ी तेजी जो है वो देखने को मिल चुकी है। प्राइस की परफॉर्मेंस देखें, वन वीक से लेकर थ्री ईयर तक का डाटा अवेलेबल है। तो जैसे जैसे आप इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते जा रहे हो, वैसे वैसे इसके रिटर्न्स भी बढ़ते ही जा रहे हैं। बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। तो थ्री ईयर में इसने अपने इन्वेस्टर्स को वन थाउजेंड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न्स बना के दिए हुए हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं, इसका वॉल्यूम का एनालिसिस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन मंथ का वॉल्यूम देखिए फोर लाख का है। सिमिलरली वन वीक का एवरेज फोर लाख के नियर है। तो और एक दिन पहले का थर्सडे का वॉल्यूम देखें थ्री लाख का है। तो फ्राइडे को दिन इस स्टॉक में वन लाख का वॉल्यूम देखने को मिला था। और इसका डिलीवरी का डाटा भी रिड्यूसिंग ट्रेंड शो कर रहा है, तो वॉल्यूम भी रिड्यूस हो रहा है और इस कंपनी का जो अब डिलीवरी का डाटा है वो भी नेगेटिव ट्रेंड शो कर रहा है। तो शॉर्ट टर्म में जरूर इस स्टॉक में आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। आइए आगे बढ़ लेते हैं, इसके लॉन्ग टर्म के फाइनेंशियल ग्रोथ की चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास फाइव ईयर का रेवेन्यू का ग्रोथ अवेलेबल है। 2017 से लेके और 21 तक इसका जो रेवेन्यू है वो हमारे पास अवेलेबल है। 17 में इसका जो रेवेन्यू था 2875 करोड़ था, 21 में ये बढ़ के 9926 करोड़ हो गया है। पहले यहाँ पे आप देख सकते हो 17 से लेके 20 तक इंक्रीजिंग ट्रेंड था, लेकिन उसके बाद थोड़ा डिक्रीजिंग ट्रेंड भी पाया जा रहा है। लेकिन ओवरऑल ग्रोथ जो है लॉन्ग टर्म की बहुत ही इंटैक्ट है, बहुत ही पॉजिटिव है। तो नेट प्रॉफिट में भी सेम टाइप का जो पैटर्न है वो देखने को मिलेगा। लॉन्ग टर्म में नेट प्रॉफिट का डाटा बहुत ही पॉजिटिव ग्रोथ शो कर रहा है, मल्टीफोल्ड जंप जो है वो शो कर रहा है। सिमिलरली क्वार्टरली बेसिस पे इसका डाटा चेक करें तो यहाँ पे भी नियरली जो है वो आपको पॉजिटिव ट्रेंड ही देखने को मिलेगा। दिसंबर 20 से लेकर दिसंबर 21 तक इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रो हो रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी और क्वार्टरली बेसिस पे भी यहाँ पे अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। तो यदि इसके नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे जरूर नेगेटिव ट्रेंड पाया जा रहा है। अब इस कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जरूर रिडक्शन शो कर रही है, लेकिन सितंबर ट्वेंटी वन के कंपैरेटिवली दिसंबर ट्वेंटी वन में फ्लैट ट्रेंड पाया जा रहा है।
आइए इसका SHAREHOLDING पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रमोटर के पास 74.92% का स्टेक है, एफ आई एस के पास 20.8% का स्टेक है, डी आई एस के पास देखें तो 2.92% का स्टेक है, पब्लिक के पास आप देख सकते हो नियरली, जो है वो आपको 3% का स्टेक देखने को मिलेगा। अदर्स के पास भी जो है, पब्लिक के पास जो है वो 1.36% का स्टेक देखने को मिल जाएगा। बहुत ही मिक्स ट्रेंड पाया जा रहा है। और यदि हम इसका प्रमोटर का होल्डिंग एनालिसिस करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो प्रमोटर की होल्डिंग है दिसंबर में 74.92% थी इन द दिसंबर 2020 एंड दिसंबर 21 में भी सेम पैटर्न देखने को मिला है, कोई चेंज नहीं हो रहा है। लेकिन यदि pledges as the percentage of promoter share देखें तो यहाँ पे जरूर आपको रिडक्शन देखने को मिल रही है। दिसंबर 21 में जो प्लेजेस शेयर थे प्रमोटर के वो 27.77% थे, अब जो है 7.27% रह गए हैं। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये जो कंपनी है अब अपना डेब्ट रिड्यूस कर रही है और जो प्रमोटर्स हैं वो अपने शेयर्स को अनप्लेज्ड कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है, कुछ कंपनीज होती हैं जिसमें शेयर्स प्लेज्ड होते हैं प्रमोटर्स के और इसका मतलब है कि वो कंपनी एक डेब्ट रिडन कंपनी है। लेकिन अब इस कंपनी के जो डेब्ट है वो रिड्यूस हो रहा है क्योंकि इसके जो शेयर्स हैं प्रमोटर के, यहाँ पे आप देख सकते हो the promoters unpledged 0.95% of shares in the last quarter. Quarter on quarter basis पे भी इसके जो प्लेज्ड शेयर्स हैं वो रिड्यूस हो रहे हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी रिड्यूस हो रहे हैं। यदि इंस्टीट्यूशंस का होल्डिंग देखें तो म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग इस कंपनी में स्लाइटली बढ़ रही है और एफ आई एज ने इस कंपनी में सेलिंग की हुई है, लेकिन नंबर इनके बढ़ रहे हैं। Number of the F I As and mutual fund schemes are continuously increasing in this company. तो यदि इसकी वैल्यूएशन चेक करें दोस्तों, ये जो कंपनी है बहुत ही आप कह सकते हो एक हाई वैल्यूएशन कंपनी है as compare to other. Power grid है, एनटीपीसी है, टाटा पावर है, उसके कंपैरेटिवली इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है बहुत ही हाई है। Similarly price to book ratio है बहुत ही हाई है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो ROE percentage is also very very high. तो इसका मतलब क्या है, return on the equity is very very good. तो इसका मतलब है कि ये जो कंपनी अपने इन्वेस्टर्स का पैसा बहुत ही एफिशिएंटली यूज कर रही है, ये एक अच्छी इंडिकेशन है। 1 ईयर की परफॉर्मेंस बहुत ही एक्सेलेंट है दोस्तों। ये जो कंपनी है एक अच्छी कंपनी है। अब ये जो कंपनी है अच्छा काम कर रही है, इसकी, अ, जो है फाइनेंशियल जो है वो अभी आपको नेगेटिव ट्रेंड शो कर रही है। ये जो कंपनी है थोड़ी ओवर वैल्यूएशन जोन में चल रही है, तो इसलिए हम आपको यही राय देंगे यदि आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप किसी डिप का वेट करें। आने वाले टाइम में जरूर इस स्टॉक में थोड़ा आपको डिप देखने को मिल सकता है क्योंकि अभी इसके जो नंबर्स हैं वो अभी नेगेटिव चल रहे हैं। जैसे ही इस स्टॉक में कोई डिप मिलता है, करेक्शन मिलती है, तो आप इस स्टॉक में धीरे-धीरे करके अकमुलेशन कर सकते हो और लॉन्ग टर्म में ही इन्वेस्टमेंट करें इस स्टॉक में। शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रहेगी, प्रॉफिट बुकिंग रहेगी, वैल्यूएशन हाई है, कभी भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। सो लॉन्ग टर्म का इसका टारगेट जरूर पॉजिटिव है, 3000 का टारगेट आप लेके चल सकते हो। 1 ईयर से लेके 2 ईयर तक ये जो स्टॉक है 3000 के लेवल को जरूर आपको टच करके दिखाएगा।
So thanks again, we will meet you with a new video, new investment idea. आप अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो भी मिलता रहेगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेंबर्स एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। दोस्तों, इस चैनल में हम आपके लिए कल स्पेशल वीडियो लेके आ रहे हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप किसी भी स्टॉक में एनालिसिस करने के लिए कौन-कौन से पैरामीटर चेक कर सकते हो और उनकी वैल्यूज़ आपको किस तरह की जो है वो होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसको ध्यान से सुनिएगा और आप हमारे रिमाइंडर जरूर लगा लीजिएगा इस वीडियो को सुनने के लिए। So thanks again.